हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग? एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपका Victory Mentorship के यूट्यूब चैनल पे। और जैसा कि अभी पर्व त्योहार का सीजन चल रहा है तो थोड़ा बहुत रिवीजन का क्रम तो डिस्टर्ब हो ही जाता है, फिर भी हम कोशिश करेंगे कि रेगुलर बने रहें। अब कल ही दिवाली समाप्त हुई है, आने वाले बिहार का सबसे बड़ा महापर्व छठ है, तो क्लासेस सारे जो चल रहे हैं वो चल ही रहे हैं, फिर भी एक हर्षोल्लास का माहौल रहता ही है। थोड़ा बहुत एब्सेंट के साथ भी रिवीजन करते चलेंगे। और देखे होंगे कि दिल्ली जैसे शहरों में भी आईक्यू लेवल दिवाली के कल होके ही 400 के पार चला गया, यानी यहाँ भी जितने भी आप चाहो बैन लगा लो, जितनी शक्ति बरतो, लेकिन जमीन पे कुछ दिखाई नहीं देता है, क्योंकि यहाँ हमें नहीं लगता कि आतिशबाजी में कोई कमी हुई है और कोई अपील का कोई असर पड़ता है। चलिए इन सब चीजों को छोड़ते हैं और आज एक टॉपिक लेके आए हैं, भारत की जनजातियां यानी ट्राइब्स जितने भी हैं, तो इस, इनसे भी क्वेश्चन रहते हैं लगातार। और खासकर अगर किसी जनजाति में कोई करंट से संबंधित, जैसे उड़ीसा की एक जनजाति थी तो वहाँ डिजीज, बीमारी, महामारी को लेकर एक चर्चा में आ गया था, या फिर कोई परियोजना से संबंधित इलाके है तो उनमें जनजातियों से संबंधित प्रश्न रहते हैं। और कल ही दिवाली थी तो आज देखेंगे कि सबसे पहले दिवाली से जोड़ के जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में था, थारू जनजाति, वो दिवाली को शोक पर्व के रूप में मनाते हैं, क्योंकि इस दिन वो अपने पूर्वजों को याद करते हैं। तो अन्य जनजातियों को इसी क्रम में देखेंगे पूरे भारत का जो मुख्य मुख्य हैं, जो एग्जाम में आते हैं। ऐसे तो 400 के ऊपर जनजाति हो गए हैं, पर उन सबकी नहीं, जो आप प्रीवियस ईयर में पेपर में उठा के देखिए जो कुछ मुख्य जनजाति हैं उनसे प्रश्न रहता है, उन्हीं सब सबसे पहले देखेंगे। ये हर्बर्ट रिजले महोदय ने प्रजातीय जो वर्गीकरण किया है उनके अनुसार जो नेपाल के तराई वाले इलाका है, जम्मू कश्मीर को छोड़ दीजिए, लद्दाख, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम और ये अरुणाचल प्रदेश वाले में जो प्रजाति है उनको क्या कहा जाता है? मंगोलाइड। वैसे ही वैदिक काल में मध्य एशिया से जो प्रजाति आके और भारत में बस गया अस्थाई, उसे आर्य, भारतीय आर्य कहते हैं। फिर दक्षिण भारत में द्रविड़ियन, ये भारत के मूल प्रजाति माने जाते हैं। तो ऐसे ही क्वेश्चन आप देखिएगा प्रीवियस ईयर में द्रविड़ियन दिया रहेगा और दक्षिण भारत, उत्तर भारत ऐसे करके ऑप्शन में दिया रहेगा और ऐसे ही क्वेश्चन पूछता है। तो चलिए एक एक करके सभी राज्यों की और अंडमान निकोबार द्वीप समूह के जनजाति से भी एक दो बार प्रश्न रहा है, तो एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले उत्तर से शुरू करते हैं, लद्दाख।
लद्दाख की तीन जनजातियाँ कौन कौन? बकरवाल, चांगपा और गुज्जर। गुज्जर कुछ हिमाचल वाले इलाके में भी रहते हैं। कौन कौन से लद्दाख का? बकरवाल, चांगपा, गुज्जर। नेक्स्ट देखेंगे जम्मू कश्मीर में डोगरी जनजाति। फिर हिमाचल में लाहौली, गुड्डी और स्वांगपा। फिर उत्तराखंड नेक्स्ट देखेंगे, उत्तराखंड की बुक्सा, भोटिया, नीति, मारा आदि जनजाति। इसी क्रम में आगे आएँगे इस तरफ़ तो उत्तर प्रदेश थारू, अभी बताया हूँ। बिहार का बैगा, बिहार में बहुत ज़्यादा जनजाति है नहीं। पंद्रह नवंबर 2000 को जब बिहार से झारखंड अलग हुआ तो अधिकतर जो जनजाति थे वो पठारी इलाके झारखंड में चले गए और यहाँ पे संथाल, मुंडा, हो, उरांव, इसके अलावा भी अन्य बहुत सारे जनजाति जो हैं वो झारखंड में है। फिर नेक्स्ट देखेंगे वेस्ट बंगाल में हजोंग और संथाल कुछ यहाँ भी है। उसी तरफ़ आगे बढ़ेंगे नॉर्थ ईस्ट के तरफ़ तो मेघालय में खासी जनजाति, असम में बोडो ये चर्चा में हमेशा रहा है और मणिपुर का कुकी जनजाति जो अभी एक दो साल से देख रहे होंगे अस्थिरता या फिर नागालैंड की ये नागा, तो ये सब चर्चा में इन चीजों को नॉर्थ ईस्ट वाले को याद रख लीजिएगा। जो अरुणाचल प्रदेश में है वो डाफला, मिसमी, अबोर, नीसी और इसी के नाम से यहाँ की पहाड़ियाँ भी हैं। फिर नागालैंड में नागा, मणिपुर में कुकी, मिजोरम में लुसाई, त्रिपुरा में रियांग और मेघालय की खासी। इनमें असम का बोडो और मणिपुर का कुकी, ये दोनों याद कर लीजिए क्योंकि ये करंट में इन इलाकों में अस्थिरता है तो ये पूछेगा। नेक्स्ट उड़ीसा, कौंध, जुआंग, खड़िया, भूमिज, इसके अलावे भी अन्य बहुत सारे जनजाति हैं उड़ीसा में, पर मुख्य मुख्य ये चार याद कर लेंगे तो काम चल जाएगा। गोंद, जुआंग, यही करंट में चर्चा चर्चा में था एक दो साल पहले महामारी को लेके। फिर खड़िया और भूमिज, ये चारों उड़ीसा की। छत्तीसगढ़ की एक सौरा। नेक्स्ट देखेंगे आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश में कौन सा है? कोया, गडवा, सवारा, गोंड। और ये गोंड जो है वो भारत का सबसे बड़ा जनजातीय समूह है। सीधे सीधे गोंड से भी कई बार प्रश्न पूछ रखा है, अब देखिएगा प्रीवियस ईयर में। नेक्स्ट तेलंगाना, तेलंगाना की चेचू जनजाति, और ये भी पूछ रखा है प्रीवियस ईयर में। नेक्स्ट देखेंगे तमिलनाडु, टोडा, बरगा, मलया, ये जनजाति। साथ ही अंडमान निकोबार द्वीप समूह को देखेंगे, सेंटलीज, ओंग, जारवा, शैम्पेन। और अंडमान निकोबार में अभी भी कुछ ऐसे जनजाति हैं जिनसे संपर्क हो पाना मुश्किल हुआ है, अभी तक संपर्क नहीं हो पाया है। वो अपनी आदिम तरीके से जीवन जी रहे हैं आज भी। फिर आएँगे नेक्स्ट, लक्षद्वीप में एक वासी जनजाति और केरल में कई जनजाति है जैसे मोपला, पनियार, कादर, उराली, ये चार जनजाति केरल की हैं। नेक्स्ट देखेंगे टोंडा, और ये टोंडा है वो तमिलनाडु, केरल और ये कर्नाटक तीनों के जो इलाके हैं, जो बॉर्डर इलाके हैं उनमें रहते हैं। और ये दक्षिण भारत की सबसे बड़ी जनजाति है। कौन? टोंडा। और भारत की सबसे बड़ी जनजाति समूह गोंड। ये दोनों सीधे सीधे फैक्ट ही पूछ रखा है, तो ऐसे ही याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट चलेंगे कर्नाटक में कुर्गी और पनियाल। नेक्स्ट आगे महाराष्ट्र, और महाराष्ट्र में कौन कौन से हैं? परली, बंजारा, चितवन, गोंड। इन्हीं में से कोई एक दे देगा बरली या बंजारा, और नहीं रिवीजन किए रहिएगा तो क्वेश्चन गलत हो जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे मध्य प्रदेश, बैगा, कोल, गोंड, बंजारा। गोंड भी कई राज्यों में फैले हुए हैं थोड़े थोड़े समूह में। नेक्स्ट गुजरात, कोली, बंजारा, भील, पटेलिया, डाफर, ये सब जनजाति गुजरात के हैं। और नेक्स्ट देखेंगे राजस्थान, सहरिया, भील, गरासिया, मीना, ये सब जनजाति राजस्थान की है। दिल्ली, हरियाणा और पंजाब वाले इलाके में रटने की जरूरत नहीं है, यहाँ जनजाति नहीं के बराबर है। तो बहुत मुश्किल नहीं है, दो तीन बार देखिएगा तो याद हो जाएगा। और इन्हीं में से एक आध क्वेश्चन एग्जाम में रहेगा। तो ये प्रजाति विविधीकरण वाले भी देख लीजिएगा, क्योंकि द्रविड़ से संबंधित एक आध क्वेश्चन पूछ रखा है। तो दस पंद्रह मिनट अगर रिवीजन लगातार दो तीन दिन कर लेंगे तो याद हो जाएगा। वैसे सारे बुक में है, आपके पास भी बुक हुआ रखा रहता है, रिवीजन नहीं हो पाता। तो ऐसे ही अगर आप सुन भी रखेंगे, अगर मोबाइल में रिकॉर्ड है, कोई काम कर रहे हैं, बगल में रख के सुन भी लीजिएगा, तब भी याद हो जाएगा। तो इसको रिवीजन कीजिए। और कल एक बहुत बड़ी सेक्शन लेके आएँगे, वो भारत की जनगणना 2011। हालांकि अब नई जनगणना जो है वो 2011 में हुआ था तो 2021 में होना चाहिए था, पर कोविड के कारण हो नहीं पाया। तो अब जो हो गया क्रम वो 2025 से 35, तो जो 25 में जनगणना जो शुरू होगा वो 26 में डाटा आएगा। उससे पहले जितने भी एग्जाम हैं उसमें 2011 के जनगणना का ही डाटा आना है। तो एक बार अभी यूपी का एग्जाम होना है, राजस्थान का है, बिहार का है, तो पूरे भारत का जनगणना देखेंगे और उसमें रा-, बिहार, राजस्थान और उत्तर प्रदेश का तुलनात्मक भी करेंगे। चलिए, बहुत मुश्किल नहीं, एक दो बार देखिए याद हो जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में भारत के जनगणना के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।